जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका Vijaypath defence education YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपके लिए लेके आया हूं, जिसमें आज हम बात करेंगे मई 2021 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Himachal Pradesh के करंट अफेयर, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनाए गए हैं, आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्पेशली हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम के लिए और आपकी एचपी पटवारी या फिर HPSSC के जितने एग्ज़ाम हैं हिमाचल में होने वाले जितने भी अपकमिंग एग्ज़ाम हैं उन सभी के लिए हमारी आज की मई मंथ की करंट अफेयर की वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी। आज हम सिर्फ और सिर्फ हिमाचल प्रदेश के ही करंट अफेयर के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आपके लिए जो इसका लास्ट क्वेश्चन रहेगा वो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे मेन क्वेश्चन आपके लिए जो है वो आज की इस वीडियो का वो आपके लिए रहने वाला है। सो वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, हाल ही में हिमाचल प्रदेश में किस बीमारी को महामारी घोषित किया गया है? तो हाल ही में जो है हिमाचल प्रदेश में ब्लैक फंगस नामक बीमारी को जो है वो महामारी घोषित किया गया है। सबसे पहली बात करें तो सबसे पहले स्थान पे जो है वो राजस्थान ने इसे महामारी का नाम घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक फंगस का रासायनिक नाम या फिर अन्य नाम क्या है? मतलब इसको साइंटिफिक वे के अनुसार किस नाम से बोला जाता है? अकॉर्डिंग टू साइंस जो है इसे किस नाम से बोला, बोला जाता है, साइंटिफिक नाम क्या है इसका? तो इसका नाम है मक्यूरक माइकोसिस। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ब्लैक फंगस को जो है वो मक्यूरक माइकोसिस के नाम से जो है वो भी जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश में ब्लैक फंगस के पहले मामले की जानकारी कहाँ से मिली है? तो हिमाचल प्रदेश में ब्लैक फंगस नामक जो महामारी घोषित हुई है इसका पहला मामला जो है इसकी जानकारी आईजीएमसी शिमला के द्वारा हमें मिली है। आईजीएमसी क्या है? तो आईजीएमसी है इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज, जो कि हमारा शिमला में स्थित है। काफ़ी बड़ा हमारा हॉस्पिटल या फिर मेडिकल कॉलेज है पूरे हिमाचल का ये। और साथ में यहाँ पे जो है वो हमीरपुर का जो है वो पहला मरीज यहाँ पे ब्लैक फंगस नामक बीमारी से देखा गया था। नेक्स्ट वन है, स्कूलों में ठोस कचरा प्रबंधन का विषय शुरू करने वाला हिमाचल प्रदेश का पहला जिला कौन सा बना है? सो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। ऐसा हिमाचल में पहली बार किया गया है और उस ज़िले का नाम है लाहौल स्पीता, लाहौल स्पीति। यहाँ पे जो है वो हिमाचल का एक ये पहला ऐसा ज़िला बना है जहाँ पे स्कूलों में ठोस कचरा प्रबंधन का एक सब्जेक्ट जो है वो स्टार्ट किया गया है पूरे हिमाचल प्रदेश में। सो काफ़ी अच्छा कदम यहाँ पे हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा उठाया गया था और साथ-साथ में इसे लाहौल स्पीति के साथ अन्य ज़िलों में भी इसको लागू करवाया जा रहा है।
नेक्स्ट वन है, कायाकल्प योजना के तहत सुंदरनगर सिविल अस्पताल को पूरे हिमाचल में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो कायाकल्प योजना जो है ये एक भारत सरकार की मुख्य योजना है जिसने कोरोना काल में काफ़ी हद तक लोगों की जो है वो मदद की है। कायाकल्प योजना जो है वो एक हमारा योग से संबंधित एक योजना है, तो इसमें जो है वो कोरोना काल में लोग जो हैं वो अपने घरों में भी स्वस्थ हुए हैं। तो इस योजना के तहत जो है वो सुंदरनगर सिविल अस्पताल को पूरे हिमाचल में तीसरा नंबर जो है वो प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर एशिया के सबसे अधिक दवाइयों का उत्पादन किया जाता है? तो हिमाचल का ऐसा कौन सा स्थान है जहाँ पे सबसे अधिक दवाइयाँ बनाई जाती हैं? तो उस स्थान का नाम है बद्दी। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि बद्दी जो है ये हिमाचल के किस ज़िले में स्थित है। काफ़ी काफ़ी ज़्यादा बार यहाँ पे कन्फ्यूज़न आती है, ये सिरमौर में है या फिर सोलन में है, तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है। हिमाचल की बात करें या फिर पूरे एशिया की ही बात करें, बद्दी को जो है वो इंडस्ट्रियल हब के नाम से या फिर मेडिकल इंडस्ट्रियल हब के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक फंगस को सबसे पहले महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो अभी मैंने पिछले क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि ब्लैक फंगस नामक बीमारी जो है उसे पहली बार जो महामारी घोषित किया था उसका नाम है राजस्थान, और हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने भी इसे महामारी का रूप घोषित कर दिया है। नेक्स्ट वन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, टेलीमेडिसिन या फिर टेली परामर्श सेवाएँ प्राप्त सॉरी प्रदान करने में पूरे देश भर में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? तो उस राज्य का नाम है Himachal Pradesh. So most important आपके लिए क्वेश्चन रहेगा, क्योंकि पूरे हिमाचल वर्ष की ही यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। पूरे हिमाचल वर्ष में जो है वो टेली मेडिसिन या फिर टेली परामर्श सेवाएँ देने में पूरे भारत में जो है वो हमारा हिमाचल पहले स्थान पे रहा है। और इसमें मुख्य भूमिका जो रही है, जो हमारा एम्स बन रहा है बिलासपुर के कोठीपुरा में, वहाँ पे ई संजीवनी ओपीडी जो है वो हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी के द्वारा जो है वो स्टार्ट की गई है। तो उसी कारण जो है वो टेली मेडिसिन या टेली परामर्श सेवाएँ प्रदान करने में हिमाचल प्रदेश पूरे विश्व भर में जो है, सॉरी पूरे भारतवर्ष में, पूरे विश्व की बात नहीं है, पूरे इंडिया में जो है वो पहले स्थान पे ये रहा है। नेक्स्ट वन है, कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए कौन सी सामाजिक सहायता हेल्पलाइन हाल ही में हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा जो है वो शुरू की गई है? तो एक ये जो है ये मनो हेल्पलाइन शुरू की गई है ये हिमाचल सरकार के द्वारा, और साथ में पूरे ऑल इंडिया में इसे लागू किया गया है। इसे जो है वो national institute of mental health and neuro science के द्वारा इसे शुरू किया गया है। मैं एक बार फिर से इसका नाम बताता हूँ। मनो हेल्पलाइन जो है ये national institute of mental health and neuro science के द्वारा इसे शुरू किया गया है, जो जो कि कोविड नाइन्टीन मरीजों के लिए सामाजिक सहायता उपलब्ध करवा रही है। इसे हिमाचल के साथ साथ उन्नीस अलग राज्यों में भी लागू किया जा चुका है और जल्द ही इसे जो है वो पूरे भारत में भी लागू कर दिया जाएगा। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश में प्रभावित हुए, सॉरी यहाँ पे आएगा हिमाचल प्रदेश में कोविड नाइन्टीन से प्रभावित हुए बच्चों को मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के तहत कितने रुपए प्रति महीना दिए जाएंगे? तो यहाँ पे जो है वो कोविड नाइन्टीन से जो प्रभावित हुए हैं, कोरोना से बच्चे जो हैं उनसे जो प्रभावित हुए हैं, कुछ बच्चे वहाँ से अनाथ हुए हैं, और उनको जो है वो हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा पैंतीस सौ रुपया जो है वो प्रति महीने जो है वो दिया जाएगा। इसमें जो है वो दो हज़ार, इस पैंतीस सौ में जो है वो दो हज़ार रुपये जो है ये हमारे सेंटर गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाएंगे और जो पंद्रह सौ रुपये हैं हमारे, ये हमारे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाएंगे। तो काफ़ी अच्छी पहल जो है वो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा चलाई गई है। नेक्स्ट वन है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आज की इस वीडियो का। हाल ही में आयोजित होने वाला पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस की थीम क्या होगी? तो थोड़ा सा एडवांस में मैंने आपको बता दिया है कि अभी हाल ही में पाँच जून को हमारा विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा और सारा का सारा जो इसका समारोह है वो ज़्यादातर फिफ्टी परसेंट से ऊपर जो है वो इसे ऑनलाइन ही कंडक्ट करवाया जाएगा। तो पाँच जून को जो विश्व पर्यावरण दिवस है उसकी थीम जो रहेगी उसका नाम है पारिस्थितिक तंत्र बहाली। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि पर्यावरण से ही सब कुछ पूरे विश्व में जो है वो आज हो रहा है, तो उसी के लिए जो है वो परिस्थिति तंत्र बहाली जो है वो इस बार की थीम रखी गई है। पर्यावरण सबके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, सो ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं और वहीं से जो है वो ज़्यादा हमें ऑक्सीजन भी मिलेगी। सो एक और क्वेश्चन यहाँ से इम्पोर्टेंट बनता है, उन्नीस सौ चौहत्तर में जो है वो इसे सबसे पहली बार मनाया गया था। नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसे सबसे पहली बार मनाया गया था। उसके बाद जो है इसके मोस्टली इसे जो है वो यूएसए के द्वारा जो है वो मेज़बान इसको किया जाता है, कंडक्ट करवाया जाता है, लेकिन बाद में जो है इसे अलग-अलग हिस्सों में जो है वो बांट दिया गया था। जैसे फॉर एग्जांपल कई बार इसे जो है वो भारत कंडक्ट करवाएगा पूरे विश्व भर में, तो दो हज़ार अठारह में जो है वो भारत ने इसे इसकी मेज़बानी की थी और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि 2021 में इसकी मेज़बानी कौन करेगा। तो जब 2018 में पूरे विश्व में पर्यावरण दिवस की मेज़बानी भारत के द्वारा की गई थी तो उस टाइम की जो थीम थी उसका नाम था प्लास्टिक प्रदूषण। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं, कार्तिक स्वामी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो कार्तिक स्वामी मंदिर पूरे हिमाचल में एकमात्र मंदिर है जो कि चंबा भरमौर में स्थित है। इसकी स्थापना की बात करें तो 1972 में जो है वो इसकी स्थापना हुई थी। काफ़ी अच्छा आर्टिकल जो है वो न्यूज़पेपर में इसके रिगार्डिंग जो है वो आया था। तो 1972 में इसकी स्थापना की गई थी और बैसाखी के दिन जो है वो इस इस मंदिर को ओपन किया जाता था। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान को स्वर्ग की दूसरी पौड़ी कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए ये। स्वर्ग की दूसरी पौड़ी जो है वो हिमाचल प्रदेश में सिरमौर जिला जो है वहाँ के नाहन में एक शिव मंदिर पौड़ी वाला है, उसको जो है वो स्वर्ग की दूसरी पौड़ी कहा जाता है। तो इम्पोर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन, यूनिक सा क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सिरमौर में जो है वो एक शिव मंदिर पौड़ी वाला है, उसको स्वर्ग की दूसरी पौड़ी कहा जाता है। अगर मैं बात करूँ तो टोटल चार पौड़ियाँ जो हैं वो स्वर्ग की मानी जाती हैं, जिसमें पहली पौड़ी हरिद्वार में है, ये आपने सुना है, गंगा के साथ में ये स्थित है, हल्की पौड़ी जिसको बोलते हैं। पहली पौड़ी हरिद्वार में है, दूसरी हिमाचल प्रदेश में स्थित है, तीसरी जो है वो चूड़ेश्वर महादेव को बोला जाता है और चौथी पौड़ी जो है वो किन्नर कैलाश को बोला जाता है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि स्वर्ग को जाने की जो पौड़ियाँ हैं वो मुख्य रूप से चार हैं, जिसमें पहली जो है वो हरिद्वार, दूसरी शिव मंदिर पौड़ी वाला जो कि हिमाचल के सिरमौर में स्थित है, तीसरा है चूड़ेश्वर महादेव और चौथा है किन्नर कैलाश पर्वत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, तैरते हुए टापुओं की झील कहाँ पे स्थित है? तो तैरते हुए टापुओं की झील रिवालसर में स्थित है, जो कि हमारी पड़ती है डिस्ट्रिक्ट सोलन में। नेक्स्ट वन है, उत्तरी भारत का अजंता किसे कहा जाता है? तो उत्तरी भारत का अजंता जो है पूरे भारत का, उत्तर भारत का वो जो है वो मसरूर रॉक टेम्पल को कहा जाता है, जो कि हमारा जिला Kangra में स्थित है। नेक्स्ट वन है, हाल ही में मेकशिफ्ट अस्पताल का कहाँ पे लोकार्पण किया गया था? तो हाल ही में परोर में जो है वो हिमाचल का पहला मेकशिफ्ट अस्पताल जो है वो उसका लोकार्पण किया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं, हिमाचल हिमालय इतिहास और संस्कृति के पुराध नामक पुस्तक हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है नेमचंद ठाकुर और ओसी हांडा के द्वारा। इम्पोर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन बनता है, बुक से रिलेटेड आपके लिए हिमाचल के हर किसी एग्जाम में एक क्वेश्चन आता ही आता है, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश के वर्तमान के स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो उनका नाम है doctor Rajiv Sehgal. Important question है क्योंकि हेल्थ से रिलेटेड पूरे विश्व भर में काफ़ी इशू है, कोविड नाइन्टीन जो संक्रमण चला है उसकी वजह से। तो आपको हेल्थ मिनिस्टर का नाम जो है वो प्रॉपर वे से पता होना चाहिए। पूरे अगर इंडिया की बात करते हैं कि पूरे सेंटर गवर्नमेंट की तरफ से हेल्थ मिनिस्टर कौन है हमारे, तो उनका नाम है doctor Harshvardhan. So last question है आपके लिए, काफ़ी यूनिक क्वेश्चन है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए है। ये करंट का क्वेश्चन नहीं है बट हिस्ट्री का आप इसको क्वेश्चन समझ सकते हैं क्योंकि हाल ही में हुआ था, इसलिए एक आपके लिए करंट का क्वेश्चन बनता है। हाल ही में हिमाचल प्रदेश के किस महान नेता का निधन हुआ जिन्होंने पूर्व विधायकों को पेंशन लगाने का सुझाव दिया था? तो काफ़ी अलग क्वेश्चन जो है वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। उनका नाम था चौधरी अमर सिंह। तो न्यूज़पेपर में एक इम्पोर्टेंट आर्टिकल जो है वो इनके रिगार्डिंग एक आया था जिसमें बताया था कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है ये कुछ इनकी तबीयत ख़राब थी जिसकी वजह से इनका निधन हो गया। तो ये एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने हिमाचल प्रदेश की जब पहली सरकार बनी थी, वाई एस परमार की सरकार बनी थी, तो इन्होंने जो है वो पूर्व विधायकों को पेंशन लगाने का सुझाव जो है वो दिया था। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ। इनका नाम था चौधरी अमर सिंह और हाल ही में दो या तीन दिन पहले इनकी जो है वो मृत्यु हो गई थी। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे आप सबके लिए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर आप हमारे साथ ज़रूर जुड़ें। इसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, HPG के नोट्स, जितने भी हिमाचल के एग्ज़ाम हैं उन सभी के लिए आपको इसमें notes free of cost provide करवाए जाते हैं। साथ में हमारी मैथ की क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी हैं, तो इसमें भी आपको जो है वो इसके नोट्स विद सॉल्यूशन आपको इसमें प्रोवाइड करवाए जाते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, या फिर जो नीचे हमारा यहाँ पे नंबर फ्लैश हो रहा है उस नंबर के ऊपर मैसेज करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Vijaypath Defence यूट्यूब चैनल के साथ आप जुड़े रहें। जल्दी ही मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।